हेलो नमस्ते। तो आज मेरी वीडियो है रिगार्डिंग Alleppey boat house. हम आ, केरल का ट्रिप था हमारा तो हमारा एक दिन जो था वो Alleppey का भी था, Alleppey houseboat का, क्योंकि हम भी शिकारे का आनंद लेना चाहते थे। कश्मीर तो हम नहीं जा पाए, तो हमने सोचा कि चलो हम केरल में ही शिकारे का आनंद लेते हैं। तो ये हमने एक हाउस बोट बुक करी थी, तो हमने डे और नाइट के लिए बुक करी है और इसकी जो चेक इन है वो बारह बजे है और चेकआउट जो है नेक्स्ट डे एट ओ क्लॉक है। तो यहाँ पे पीछे इन्होंने हमारी गाड़ी पार्क करवा दी है और ये मतलब जो भी भैया लोग थे वो हमारे साथ आए, उन्होंने हमारा सामान लिया पहले और हमारा सामान यहाँ रख दिया है और हम यहाँ सेटल डाउन हो रहे हैं। और क्योंकि Alleppey जो बोट हाउस है जो उसकी टाइमिंग होती है सुबह ग्यारह बजे से लेके पाँच बजे तक। पाँच बजे के बाद वो पाँच बजे तक ये पानी में मूव करेंगे। पाँच बजे के बाद ये क्या करेंगे कि आपको एक जगह स्टिल रख देंगे, मतलब खड़े कर देंगे। अगर आप चाहते हैं, आप होटल में वापस जाना चाहते हैं, आप होटल में जा सकते हैं। अगर आप यहाँ रहना चाहते हैं तो ये हमारा ब्यूटीफुल सा हॉल था और पीछे आ, हमारी आ, हम सात लोग थे तो हमारे पास टू रूम सेट है। तो टू रूम सेट में ये हमारा ब्यूटीफुल सा एक वॉश बेसिन था। मेरे को ये बहुत अच्छा लगा। शिप शिप मतलब शिप है ये, स्मॉल सी शिप है और ये उसके अंदर हमारा वॉश बेसिन है। टू रूम है, पूरा वुड का आ, मतलब बना हुआ है। तो ये इसको देख के ऐसे लग रहा था हम पुराने घर में पहुँचे हैं। तो हम सब खुश थे कि हम मतलब बोट हाउस का आनंद लेंगे आज पूरा दिन। तो आ, आपको मैं रूम भी दिखाऊंगी और हम सेटल डाउन हो रहे थे अभी, तो सोचा कि चलो एक आध वीडियो बना दें। जो पूरा रूम है उसका सेशन मेरे लाइव सेशन में है, आप मेरी लाइव चैट देख सकते हैं। ये हॉल है, ये अभी हम बैठ ही रहे थे, तो मैं आपको रूम भी बताऊंगी। दो रूम है, तो हम सात लोग थे, सात लोगों के हिसाब से उन्होंने हमें रूम दिया है। और ये किंग साइज़ का बेड था, बहुत क्लीन था और एक एक्स्ट्रा मैट्रेसेस प्रोवाइड करा है क्योंकि इनको पता था कि हमारे साथ बच्चे होंगे, तो इन्होंने एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मैट्रेसेस भी दिया है। अटैच वॉशरूम, दोनों रूम के साथ अटैच वॉशरूम है। आपको इसमें एक चीज़ होगी, आपको गर्म पानी नहीं मिलेगा इसमें। <laughs> जो मेरे जैसे जो हिमाचल से आए लोग जो गर्म पानी से ही नहाते हैं उनको थोड़ी दिक्कत है, बाकी को कोई दिक्कत नहीं होती। ये हमारा दूसरा रूम है। ये पूरा मतलब पुराने घरों की, जैसे हम छत पे जाते थे तो टक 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 की साउंड होती है ना, तो वैसे ही साउंड थी। ये दूसरा रूम है, इसके साथ भी अटैच वॉशरूम। बहुत सुंदर साफ़ सुथरे रूम थे, हमें अच्छे लगे। और मैं हर रूम के साथ एक विंडो है। अब मैं ये विंडो ओपन करके दिखाती हूँ कि जैसे आ, आप विंडो ओपन करके आप मतलब या बेड में बैठ के या खिड़की के पास बैठ के आप चलते हुए शिकारे का मतलब मज़ा ले सकते हैं। तो अभी ये तो स्टिल है, अभी अभी चलेगा ये, क्योंकि हम अभी पहुँचे हैं। तो ये तैयार हो रहे थे, हमें welcome drink दिया इन्होंने, उसकी भी वीडियो लेना मैं भूल गई थी। ये हमारी शिकारा चल पड़ा और हम भी मज़े लेने लगे। अभी हम सेटल डाउन कर रहे थे तो सब फ़ोटो वोटो ली। हाँ, ये बिल्डिंग थी जो मैं आपको दिखाना चाहती। पंद्रह अगस्त का टाइम था, तो ये पूरा मतलब झंडों से ये थी, ये गवर्नमेंट की बिल्डिंग थी, पानी के अंदर है। तो यहाँ पे जो केरल में जो वाटर की गेम्स होती हैं वो यहाँ से ही स्टार्ट होती हैं और यहीं पे मतलब जो भी जज वगैरह होता है वो यहीं पे ही बैठते हैं। तो केरल की जो आ, मतलब लॉन्ग लॉन्ग जो बोट्स चलाते हुए तो वो यहीं से होती हैं। फिर हमें एक स्पीकर दिखा, स्पीकर हमने उनसे पूछा कि हम गाने लगा सकते हैं, तो उन्होंने बोला कि नहीं आप लगा सकते हैं। तो हमने सोचा कि क्यों ना मतलब केरल में मतलब अपना हिमाचल लेके आएँ और अपना पहाड़ी नाटी करें। तो जब पहाड़ी नाटी लगाई तो सब पीछे पड़ गए कि नहीं हमें अपनी पसंद का ही गाना चाहिए, तो बच्चों की अपनी पसंद, बड़ों की अपनी पसंद। तो ये थोड़ी दिक्कत कर गया। चलो अब हम नाच रहे हैं, सारे कूद रहे हैं, बच्चे भी मज़ा ले रहे हैं। मेन तो बच्चों की बात होती है कि चलो बच्चे खुश हैं, क्योंकि बड़े तो फ़ोन देख के भी टाइम पास कर लेते हैं। हाँ, सिग्नल की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप चाहे वाटर में जाएं चाहे कहीं और जाएं। चलते चलते आपको कई सारी बोट्स मिलेंगी, आ, मतलब जो जहाँ पे आप कुछ खा पी सकते हैं, मतलब खाने पीने की। जैसे हमने तो कुछ नहीं खाया, हमने आइसक्रीम खाई क्योंकि हम ब्रेकफास्ट करके आए थे तो इतनी भूख नहीं लगी थी। और हमने फिर यहाँ पे आइसक्रीम ली, थोड़ी गर्मी थी तो हमने सोचा आइसक्रीम खाते हैं। फिर हम सबने आइसक्रीम खाई, यहाँ पे डांस किया। फिर उसके बाद इन्होंने बोला था कि आ, आप जब ये पानी वहाँ पे स्टिल हो जाएगा, मतलब स्टिल हो जाएगा तो आप इसको ड्राइव भी कर सकते हैं। तो हमने सोचा कि चलो उससे पहले हम डांस करते हैं और फिर हम इसको ड्राइव भी करेंगे। तो हाँ, मतलब अच्छी थी ये। फिर मैं आपको एक व्यू बताऊंगी जो मेरे को बहुत अच्छा लगा था। इस व्यू की मैं बात कर रही थी कि मेरे को ये बहुत अच्छा लगा था। जब शाम का टाइम हुआ तो मतलब ऊपर नीला नीला आसमान, वाइट कलर के बादल और ग्रीन कलर के मतलब केरल मतलब ये कोकोनट ट्री और पानी में हमारे शिकारे, मतलब <clears throat> ऐसी फीलिंग आ रही थी कि हमारा घर है और मैं अपनी बालकनी में बैठी हूँ और सब चल रहा है मतलब धीरे धीरे। तो लीजिए मैं शिकारा चलाती हुई आ गई, क्योंकि उन्होंने बोला था तो हमने सोचा कि नहीं हमें जल्दी से शिकारा चलाना है। तो सब सबको ही चाह रहे थे कि हम शिकारा चलाएं और क्योंकि आ, मतलब गाड़ी वगैरह तो सबने चलाई है तो शिकारा तो कोई कोई चलाता है। तो मैंने भी इसका मौका लिया और मैं भी ड्राइवर बन गई, मैं सबको अपने इस पर चला रही हूँ शिकारे पे। तो ये अच्छा लगा मेरे को। पानी देखिए, मतलब ऐसे लग रहा है चल रहा है पानी, स्टिल वाटर है ये, चलता हुआ नहीं, मतलब स्टिल वाटर है, बट अच्छा लगा। फिर सरांची और सरांची के पापा की टर्न आई, उन्होंने ड्राइवर बनाया। ये तो बच्चे छोटे होते हैं, मतलब साइकिल चलाते हुए, स्कूटर, बाइक, आप शिकारा चला रहे हैं।
तो फिर नेक्स्ट ड्राइवर आ गया, हमारी अनवी जी आ गई। बहुत खुश थे सब कि नहीं, हम सारे ही ड्राइव कर रहे हैं अच्छा लग रहा है। तो ऐसे से हमारा टाइम पास हो रहा था। हम मतलब टाइम का ही नहीं पता चल रहा था कितना टाइम हो गया है, क्योंकि कुछ बहुत ज़्यादा इवेंट होते हैं जो हम उसके बीच कर सकते हैं। फिर उसके बाद इन्होंने बोट हमारी साइड में लगा दी। फिर हमारा लंच देने लगे कि आपका लंच टाइम है तो उन्होंने हमसे पूछा था कि आप नॉन वेज वेज तो वो इसके हिसाब से आपको बता देते हैं कि वेजिटेरियन के हिसाब से तो हमने बता दिया था कि हम कितने लोग वेज हैं, कितने लोग नॉन वेज हैं तो उसके हिसाब से उन्होंने खाना हमें दे दिया। और एक और केरल की स्पेशलिस्ट मच्छी तो केरल नहीं आए और मच्छी ना खाई हो तो ऐसा कभी हो सकता है? नहीं। तो उन्होंने गरम गरम मच्छी दी तो सबसे पहले उन्होंने मच्छी ही खाई सब लोगों ने, फिर उसके बाद खाने की टर्न आई, पर खाना बहुत टेस्टी था। हमने उनको पहले बोला था कि स्पाइसी मत करना, तो स्पाइसी नहीं था क्योंकि हमने बच्चों को भी देना था। तो बहुत कोऑपरेटिव स्टाफ था जिन्होंने हमारे अकॉर्डिंगली खाना, उसके बाद खाना खाया और हम चले राफ्टिंग पे, क्योंकि हमारी बोट अभी साइड में खड़ी थी तो ये हमसे बार बार पूछ रहे थे कि आप राइड करेंगे राइड करेंगे। तो हमने सोचा कि क्यों ना मतलब चलो ये वो बोट शिकारा तो हमारा स्लो स्लो चल रहा है, इसमें हम पानी के कुछ इवेंट करते हैं, तो हमने वो किए। और ये आपकी बोट के साथ आ, मतलब देर इसमें चार्ज नहीं होते, आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है। ये एक्स्ट्रा एक्टिविटी के लिए आप बच्चों के लिए फ्री होता है, बाकी दस साल से ऊपर का बच्चा है उसके आपको पे करना पड़ेगा। तो आप ये चीज़ें कर सकते हैं। हमने इनको बोल के रखा था कि हमारे साथ बच्चे हैं तो थोड़ा स्लो चलाना, और आ, फिर अगर बड़े ही होते हैं तो ये काफ़ी मतलब अच्छे अच्छे ट्रिक दिख, दिख, देखने को मिल सकते हैं यहाँ पे, दिखाते हैं, क्योंकि लोग चिल्लाते ही जाते हैं कि मतलब कहीं डूब ना जाएं। पर हमें अच्छा लगा, बच्चों ने भी मज़ा लिया, हमसे ज़्यादा तो बच्चों ने मज़ा लिया। कभी पानी मुंह में आ रहा था, कभी कुछ, तो ऐसे से हमने राफ्टिंग भी कर ली। आप देख सकते हो हम सारे मज़े, सारे चिल्ला रहे हैं। तो वैसे ही ये सब सारी बोट साइड में खड़ी हैं, आप देख सकते हो। लंच टाइम है तो सब खड़े हैं। फिर थोड़ी देर में जब लंच ख़त्म हो जाएगा तो फिर से हमारी बोट स्टार्ट हो जाएगी और मतलब वापस जहाँ पे इन्होंने स्टे करना होता है उस किनारे के लिए चल पड़ेगी। तो ऐसा एक किनारे से लेके दूसरे किनारे पे चलती हैं। देखिए सब खड़ी हैं बोट्स। और ये साइड में आपको मैं बताऊंगी जो जहाँ पे इन्होंने आ, मतलब कोकोनट ट्री के साथ हमारी आ, मतलब शिकारे को साइड में लगा दिया था। तो ये देखिए एक और सामने है, और यहाँ पे क्योंकि इन्होंने खाना वगैरह मतलब काम था खाने का। ये हमारा ऊपर का टेरिस था। आप यहाँ बैठ के मतलब बैठोगे तो आपको पानी सामने दिखेगा, क्योंकि नीचे आप बाहर नहीं निकल सकते हैं क्योंकि वहाँ ड्राइवर की सीट है। यहाँ पे आप खड़े होके बालकनी में आप पूरा ही व्यू देख सकते हैं। देखिए मतलब बहुत मज़ा आया, पानी ही पानी, दूर तक पानी ही पानी।
ऐसा तो सी में भी होता है, पर सी में क्या होता है कि आपका मूवेबल वाटर होता है तो आप एक जगह स्टे नहीं कर पाते, इसमें आपको मज़ा आएगा। तो हमारी बोट फिर से चल पड़ी वापस, तो ऐसे चलते हुए अब वो वापस चल पड़ेगी और वापस दूसरे किनारे के लिए वापस चलेगी। और हम क्योंकि ये स्टिल पाँच बजे तक ही है तो पाँच बजे से पहले ही वो वहाँ पहुँचा देंगे और वहाँ रोक देंगे। उसके बाद जाके एसी स्टार्ट होंगे, क्योंकि एसी की जो टाइमिंग होती है वो पाँच बजे के बाद होती है, क्योंकि चलती हुई बोट में तो हमें पावर नहीं मिलेगी। और उसके बाद जो जाके साइड में कहीं लगा देंगे, वहाँ से वो पावर लेंगे और फिर जाके एसी ऑन करेंगे। आप पे डिपेंड करता है आपको एसी चाहिए नॉन एसी चाहिए, तो अकॉर्डिंग टू that वो आपको रूम प्रोवाइड कर देंगे। डे में एसी की ज़रूरत नहीं होती, नाइट में एसी की ज़रूरत होती है। तो सब बोट्स चल पड़ी हैं वापस, ये देखिए सारी बोटें वापस जा रही हैं। एक एक करके सभी अपने अपने जहाँ पे उनकी प्लेस है वहाँ पे खड़ी हो जाएंगी और हमारी जो बोट है वो यहाँ पे साइड में खड़ी हो जाएगी। यहाँ पे साइड में किसी के घर से मतलब घर से उन्होंने पावर ली है, जहाँ से वो एसी के स्विच ऑन करेंगे और फिर एसी चल पड़ेगा साथ में। तो ये देखिए सुंदर, बहुत सुंदर। तो हमें शाम हो गई थी, उन्होंने हमसे पूछा चाय कॉफ़ी, तो हमने बता दिया। ये आ गई हमारी चाय और साथ में थे गर्मा गर्म पकोड़े। पकोड़े आप सोच नहीं सकते बहुत यम्मी थे। हमारा पेट भरा तो हमने बोला भैया पकोड़े कोई नहीं खाएगा, पर वो हमने प्लेट छोड़ी नहीं, हमने सब ने खा लिया। पानी चलता हुआ, हाथ में आपके कप, आपके अकॉर्डिंगली वो कॉफ़ी और चाय दोनों बना देते हैं। तो जो जो कॉफ़ी पीता है उसको कॉफ़ी और जो चाय पीता है उसको चाय। ये लीजिए, आप भी आइए। एक और चीज़ की हमने जब बोट साइड में रुक गई थी तो हमने मच्छी भी पकड़ी, क्योंकि पाँच बजे के बाद क्या करना था, तो हमने मच्छी भी पकड़ी। ये साइड में एक घर था, यहाँ पे टक शॉप थी, यहाँ पे आप कुछ भी ले सकते थे, कुछ भी चाहिए था आप ले सकते थे। हमें चाहिए था दूध, पर हमें दूध नहीं मिला। तो उसके लिए जो भैया थे हमारे कुक भैया, उन्होंने बोला कि आपको एक आगे जैसे शॉप में जाना पड़ेगा और वहाँ से हम, तो हमने सोचा चलो हम साथ में चलते हैं और आपके साथ वहाँ पे हम दूध ले लेंगे। तो यहाँ पे बोट साइड में खड़ी कर दी है ये, और कुछ बोट आ रही हैं, कुछ बोट जा रही हैं, अपने अपने प्लेस में खड़ी हो जाएंगी। क्योंकि कल अगर किसी की मतलब नेक्स्ट डे के लिए भी प्रिपरेशन करनी होती है, सफाई करनी होती है, तो वो साइड में लगा देंगे, क्योंकि पाँच बजे के बाद आपको कोई बोट नहीं मिलेगी पानी में। ये आ, हम आ, दूध लेने गए थे तो यहाँ साइड साइड के वीडियो, बीच में रास्ता था, साइड साइड में पानी था, क्योंकि पानी जो है वो साइड साइड में आ, मतलब आपका यहाँ स्टिल वाटर है तो आपके घर भी, घरों के आगे ही पानी होगा। तो हम चलते गए और हमने एक बिल्ली देखी, मतलब आ, मतलब अच्छी लगी। हाँ, एक और चीज़ बताना चाहती हूँ, क्योंकि यहाँ पे हर घर के आगे एक बोट थी। जैसे हमारे घर के आगे एक टू व्हीलर फोर व्हीलर होता है, तो हर किसी के पास अपनी एक बोट होती है। अपनी बोट होगी क्योंकि यहाँ पे आपको निकलते ही पानी मिलेगा, तो जो पानी बोट के सहारे ही आप वहाँ पे आप क्रॉस कर सकते हो। आपको जो ये कोई काम करना है कर सकते हैं। आपको अगर बाहर जाना है पहले बोट मतलब वो पानी क्रॉस करना होगा फिर जाना पड़ेगा। तो हर किसी की अपनी बोट होती है यहाँ पे। मतलब जैसे हमारे घरों में साइकिल होंगी, स्कूटर होगा, तो इनके पास बोट। तो हम वही देख रहे थे कि वो लोग कैसे रहते हैं यहाँ पे, और अच्छा लगा। ये देखिए, आप देख सकते हो हर घर के आगे एक बड़ी बोट, छोटी बोट, तो इसके अकॉर्डिंगली। हाँ, पाँच बजे के बाद आपको वो पूछते हैं कि आपने आम, कोई बोट राइड करनी है नहीं करनी है। तो ये टीम होती है, तो ये अपने एक इंस्ट्रक्टर होता है साथ में, और तो हम सारे लोग मतलब इसमें राइड कर सकते हैं। और जो भी स्टिल वाटर है तो हम पूरा ही स्टिल वाटर <clears throat> देख सकते हैं यहाँ पे। ये देखिए, हमारे यहाँ अरबी के पत्ते दिख रहे हैं। हमारे यहाँ जैसे अरबी के पत्ते होते हैं, यहाँ पे भी हैं अरबी के पत्ते। और पानी के साइड साइड में घर थे, बहुत सुंदर घर थे, मतलब नीट एंड क्लीन घर, बहुत अच्छे लगे मुझे। और यहाँ के लोग भी कोऑपरेटिव, ऐसा नहीं कि उन्होंने हमें मतलब जहाँ भी मिले हमें स्माइल कर रहे थे, अच्छा लगा। तो हमारा टाइम हो चुका था, हम आगे वापस, और नेक्स्ट डे हमने किया चेकआउट और हम चले नेक्स्ट डेस्टिनेशन कन्याकुमारी। कन्याकुमारी की भी वीडियो मैं अपलोड करूँगी, तो उससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching my video.